नमस्कार, आप सभी का स्वागत है अंबिका ज्योतिष संस्थान में। आपके साथ मैं हूं भावना प्रसाद। दर्शकों, एक वैवाहिक जीवन तब तक संपूर्ण नहीं माना जाता जब तक कि उसके घर में कोई संतान ना हो। वो वैवाहिक जीवन अधूरा ही माना जाता है जहां पर संतान नहीं होती। और कई ऐसे लोग होते हैं, कई ऐसे दंपत्ति होते हैं जिनके यहाँ लाख प्रयास के बावजूद भी संतान नहीं हो पाती। कई बार कुंडली का दोष होता है, कुछ ग्रह ऐसे बन जाते हैं, कुछ नक्षत्र ऐसे बन जाते हैं और कई बार कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसकी वजह से व्यक्ति के जीवन में संतान सुख नहीं प्राप्त हो पाता। आखिर ऐसी क्या वजह होती है, कौन से ऐसे ग्रह होते हैं जिसके कारण ये समस्या आती है, आज इसी विषय पर हम इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले स्वागत करना चाहेंगे अयोध्या से विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य पंकज कृष्ण शास्त्री जी का। आचार्य श्री, बहुत स्वागत है आपका।
जय माता दी। हो हो सहायक आज विनायक, हो सब लायक देवन माही। मंगल मूल हरो त्रियसूल करो अनुकूल शिवा शिव पाही। जानत आप प्रभु के प्रताप, मिटावहु ताप करो अब छाही। है यह दास अनाथ प्रभु अब हो सहाय गए तब माही। सभी दर्शकों को अंबिका ज्योतिष मंथन में राधे राधे, जय माता दी, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।
आचार्य श्री, आज हम आपसे चर्चा करने वाले हैं संतान सुख को लेकर और साथ ही साथ वैवाहिक जीवन को लेकर, क्योंकि विवाह कई लोगों का विलंब से होता है और विलंब से विवाह होने के कारण संतान सुख भी नहीं प्राप्त हो पाता।
जी जी जी
तो सबसे पहले तो संतान सुख को लेकर चर्चा करेंगे, आखिर ऐसे कौन से ग्रह नक्षत्र होते हैं जिसकी वजह से एक दंपत्ति को इस सुख से वंचित रहना पड़ता है।
जी जी। कभी-कभी जीवन में क्या होता है कि हम बहुत प्रयास करते हैं, बड़े-बड़े उपाय कर लेते हैं, फिर भी हमको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पाती है। हमें संतान की प्राप्ति के लिए बहुत जतन लोगों से भी कराएं, यहाँ तक कि हम हर जगह जा कर के डॉक्टरों से मिले, वैदिक विद्वानों से मिले, फिर भी हमें संतान की प्राप्ति नहीं हो पाई। बहुत बहुत दवाइयाँ, बहुत बहुत औषधि भी खाएं, लेकिन हमें जो प्राप्त होना चाहिए वो अभी तक हम प्राप्त नहीं कर पाए। तो आइए हम अपने अंबिका ज्योतिष के माध्यम से हम आपको ज़रूर आशा दिलाते हैं, माँ भगवती की कृपा आपके ऊपर अवश्य बनेगी, इसलिए कि हमें संपूर्ण विश्वास है कि माँ भगवती हर काम को पूर्ण करने के लिए सक्षम है। ऐसा कोई चीज़ नहीं कि जो माता रानी के दरबार में बनता ना हो। अगर गूंगा भी उनके दरबार में आता है तो बोलता हुआ जाता है। अगर लंगड़ा भी माता के दरबार में आता है तो चलता हुआ जाता है। माँ की शक्ति को अभी ब्रह्मा विष्णु महेश नहीं जान पाए। माँ तो माँ होती हैं। अगर आपके अंदर कोई शक्ति ना रहे तो आप चल नहीं सकते हैं।
जी।
भगवान के अंदर माँ भगवती की शक्ति ना रहे तो वो मूर्तिमान हो जाएंगे। माँ हर कार्य को बनाने के लिए सक्षम है और माँ कभी किसी का बिगाड़ती नहीं है। माँ तो बहुत दयालु होती है। माँ की कृपा खाली माँ के चरणों में एक बार जुड़ के तो देखिए कि माँ के चरणों में कितना बड़ा सुख है। हम इधर यत्र तत्र घूमते रहते हैं, लेकिन जब हमारे गुरु के माध्यम से माँ के चरणों में जाने का शुभ अवसर मिलता है तो हम जो काम लेकर, खाली माँ भगवती के सामने ही लिखा है यम यम चिंतेते कामम, जो जो कामना की चिंतन आप माँ भगवती के सामने करोगे वो अवश्य आपको प्राप्त होगा।
जी। जी।
माँ भगवती के मंदिर में जाकर के उनका पूज-, पूजन आराध, आराधना करें।
जी।
यहाँ तक कि बताया गया है कि भगवान श्री राम की कुल देवी माँ काली हैं, जो अयोध्या में विराजमान हैं। माँ भगवती जगत जननी, और हम तो उनके उपासक हैं, उनके चरणों में हमेशा रहना चाहते हैं।
जी।
माँ से यही प्रार्थना करते हैं कि हमारा जीवन अपने ही चरणों में लगाए रखना। ये संसार तो बड़ा पाखंडमय है, आपके ही चरणों में सारे संसार और सारे सुख उपलब्ध होते हैं।
जी।
कुछ भक्त हमारे पास ऐसे भी आए हैं जिसके पास तीन चार साल तक दवा लिए, औषधि भी लिए, लोगों से पूजन पाठ भी कराएं, लेकिन फल प्राप्ति नहीं हुआ।
जी।
हर चीज़ पूजन पाठ कराने का नियम भी होता है। उस वैदिक विद्वान से पूजन कराएं जो अपना नित्य कर्म करता हो। अगर ब्राह्मण के पास गायत्री नहीं है तो बा-, ब्राह्मण पूजनीय योग नहीं होता है।
जी।
अगर हम पूजन पाठ कराते हैं उस ब्राह्मण से जो पूजन पाठ अपना स्वयं करता हो, कि नहीं कि जजमान का जब काम लगा तो चंदन लगाकर घर से निकल लिए, ऐसा नहीं। हमेशा वो अपना नित्य कर्म पाठ करता हो, पूजन करता हो, वो उठाकर आपको भभूत दे देगा तो आपका कल्याण हो जाएगा। ऐसे खोज हमने हमेशा कुछ ना कुछ अच्छी खोज हम करते रहते हैं कि लोगों का कल्याण उससे हो। तो हमने एक पुत्र यंत्र जो संतान प्राप्ति के लिए होता है उसको लेकर के आए हैं, और एक हमारे पास औषधि भी है। पुत्र, अ, संतान नहीं प्राप्त हो रहा है, आप बहुत दवा भी ले चुके हैं फिर भी आपको नहीं प्राप्त होता, एक बार हमारे संस्था में आप संपर्क करके देखिए, हम कहते हैं कि हर कामना, हर मनो इप्सित कामना आपकी जो होगी वो संपूर्ण माता रानी पूर्ण करेंगे।
जी।
संतान प्राप्ति यंत्र, संतान गोपाल यंत्र, वो आप मंगा करके स्वयं पूजन करें, अवश्य आपका काम पूर्ण होगा।
जी आचार्य श्री, हम चर्चा कर रहे थे संतान गोपाल यंत्र को लेकर, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, बहुत प्रयास करते हैं और समाज में भी कहीं ना कहीं उनको तिरस्कृत नज़रों से देखा जाता है जिनके संतान नहीं होती।
जी। जी।
ऐसे में बहुत कष्टकारी हो जाता है वैवाहिक जीवन को पूरी तरह से बिताना।
जी। जी, जिसके पास संतान नहीं तो लोग कहते हैं कि अरे ये निपुत्र हैं, इनके पास कोई संतान नहीं है, तो उनको लोग गलत तरीके से देखते हैं।
जी।
लेकिन नहीं, ये भगवान का सिस्टम है, भगवान का बनाया हुआ, यहाँ कोई गलत नहीं है। बड़े भाग्य मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथ गावा। क्या हमारे जीवन में कोई समस्या आ जाए तो क्या मनुष्य गलत नहीं हो जाता है? कोई दिक्कतें आ जाएं तो उस दिक्कतों का सामना करना चाहिए। जब मानव जोर लगाता है तो पत्थर पानी बन जाता है। मनुष्य हर चीज कर सकता है, भगवान को प्राप्त कर सकता है। मनुष्य ही भगवान की प्राप्ति किया है। मनुष्य ही ये पंच तत्व की शरीर भगवान को मीरा ने पाया है। अच्छे अच्छे ऋषि मुनि भी भगवान का ध्यान करते और उनको प्राप्त किए हैं, उनका दर्शन किए हैं। तो मनुष्य हर चीज़ कर सकता है। मनुष्य की योनि पाने के बाद में हर चीज़ आप प्राप्त कर सकते हैं, भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। जो चीज़ चाहोगे वो आपको प्राप्त हो सकता है। बस करना क्या है आपको, मेहनत, कर्म प्रधान विश्व रच राखा, कर्म करना पड़ेगा। कर्म ही पूजा है। अपने कर्म को करें, फल की इच्छा ना करें। फल तो भगवान देने वाले हैं, जो आप मांग नहीं सकते हो वो भगवान प्राप्त कराएंगे। आप अपने जीवन में अगर कष्ट ऐसे आ रहे हैं तो आप इस AMBIKA JYOTISH MANTHAN में एक बार जुड़कर देखिए और संतान गोपाल यंत्र को वैदिक ब्राह्मणों के माध्यम से सिद्ध किया जाता है। अभी कृष्ण जन्माष्टमी थी, उसमें संतान गोपाल यंत्र हम लोग उसको बनाते हैं, उस योग में उस यंत्र को सिद्ध करते हैं, हवन करते हैं, पूजन करते हैं, जाप करते हैं। उसके बाद में जब आप ऐसी कोई दिक्कतें आती हैं हमारे पास तो इस यंत्र को आपको हम प्रदान करते हैं और यही आपको आदेश भी करते हैं कि इसका पूजन पाठ करें और आपके सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। कोई भी दवाई आप करते हो पुत्र के लिए, संतान प्राप्ति के लिए, वो सब बंद कर दीजिए। भगवान का इस यंत्र को धारण करें या इस यंत्र को आप अपने मंदिर में रख करके पूजन करें, अवश्य आपको प्राप्ति मिलेगी।
जी।
आप माँ भगवती पर विश्वास करें।
जी।
जय माता दी।
आचार्य श्री, एक कॉलर जो है वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, क्या आप हमको सुन पा रहे हैं?
हेलो। हेलो।
जी जी गुड़िया जी बताएं।
हाँ, हम गुड़िया मृता रोहतक से बोल रहे हैं। गुरु जी को मेरा प्रणाम है।
जी गुड़िया जी।
जय श्री राम, माता जी कल्याण करें।
जी
बताएं
गुरु जी, मेरे फैमिली में बहुत प्रॉब्लम्स हो रही है और मेरे जो हस्बैंड जी हैं वो बहुत परेशान करते हैं, मुझे मानते तो नहीं हैं। तो गुरु जी मेरी हेल्प कीजिए और थोड़ा माता रानी से।
जी।
अपना डेट ऑफ बर्थ बता दें।
गुरु जी मेरा डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ तिरानवे है,
उन्नीस सौ तिरानवे, समय,
फर्स्ट जनवरी।
समय
28 जनवरी 1993 का आपका जन्म है। जन्म का समय और जन्म का स्थान भी बताएं।
जी रोहतक ही है।
रोहतक आपका जन्म का स्थान हो गया। जन्म का समय बताएं।
जी
जन्म का समय बताएं।
आपकी वॉइस बिल्कुल स्लो आ रही है।
आप अपने जन्म का समय बताएं।
जी दस बज के बीस मिनट।
दस बजकर बीस मिनट सुबह का या शाम का?
दस बज के,
जी सुबह का।
जी
डे है बृहस्पतिवार।
जी
जी जी, आपका बृहस्पतिवार दिन है और मकर लगन की कुंडली है, तुला राशि आपका बनना है।
जी
आपके पत्रिका में अगर देखा जाए तो मांगलिक दोष लग रहा है, आंशिक मांगलिक हैं आप। आंशिक मांगलिक जब आपके प-, लगता है कुंडली में तो आपके परिवार के बीच में बनती नहीं है। और कभी-कभी होता है कि मंगल अष्टम घर का जब हो जाता है तो आदमी के लिए दिक्कत हो जाती, परेशानियां झेलना पड़ता है। तो आपका आंशिक मांगलिक है, ज़्यादा कोई वैसे दिक्कत नहीं है। आप मांगलिक दोष का उपाय करें और हमारे यहाँ मंगल दोष का यंत्र है, उसका अगर आप धारण करते हैं या अपने घर में रख करके पूजन पाठ करते हैं तो आपका ये समस्या निदान हो जाएगा केवल ग्यारह दिन के अंदर। आप इसका पूजन पाठ करें और उस यंत्र को प्रतिदिन एक दीपक जलाएं, उसमें लौंग डाल करके और माता जी का ध्यान करके उसकी स्तुति करें। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ये आप प्रतिदिन करना है एक दीपक। ग्यारह दिन के अंदर आपको लाभ अवश्य मिलेगा। माँ भगवती पर विश्वास रखें। जय माता दी।
बिल्कुल गुड़िया जी, आपको लाभ ज़रूर मिलेगा, लेकिन उसके लिए अगर आपके मन में कोई बात आती है या कोई संशय आपके मन में आता है तो उसके लिए आप संस्थान में फ़ोन कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, सलाह ले सकते हैं। नंबर टीवी स्क्रीन पर लगातार आपके फ्लैश हो रहे हैं। आचार्य श्री, भोजपत्र के ऊपर आप लगातार यंत्रों को अभिमंत्रित करते हैं, उनको लिखते हैं, लिपिबद्ध करते हैं और साथ ही साथ इतने सारे लोग हैं जो इन यंत्रों से लाभ पा रहे हैं।
जी
तो आपसे जानना चाहेंगे किस तरह से इसको घर में हम पूज सकते हैं, कैसे इसको प्राण प्रतिष्ठित कर सकते हैं।
जी जी। जैसे संस्था में हमारे यहाँ प्राण प्रतिष्ठित करके ही दिया जाता है, जाप किया जाता है, हवन किया जाता है। आपको अपने घर पे उसको रख के जो विधान है उसका, वो पूजन आपको अपने घर पे करना होगा। अब विधान घर पे क्या है, जब आपके यहाँ यंत्र पहुँच जाए, उस यंत्र को एक प्लेट लीजिए, उसमें लाल चावल भर करके एक पान का पत्ता रख दीजिए, उसी के ऊपर यंत्र को स्थापित कर दें मंदिर में। उसको स्थापित करने के बाद में जो मनोकामना हो, दो मिनट तीन मिनट उस मनोकामना अपने मन में लेकर माता रानी से स्तुति करें कि माता रानी मेरा मनोरथ सिद्ध करें। और उसके बाद में आप धूप बत्ती लीजिए, माता रानी को दिखाइए। और सर्वप्रथम एक विशेष बात आपको और बता देना चाहते हैं कि अगर आपके घर में गंगा जल हो तो पूरे घर, घर में गंगा जल छींटा करें, यंत्र पे छींटा करें। उसके बाद में धूप अगरबत्ती चंदन लगाएं और एक दीपक जलाएं। दीपक जलाते समय अपने मनोकामना की स्तुति माता रानी से करेंगे, अवश्य आपका काम ये बनेगा। इसलिए कि ये सख्त शक्तिशाली यंत्र है, प्रभावित, इसमें इक्यावन हजार मंत्रों का जाप किया जाता है। हमारे संस्था में वैदिक विद्वान के माध्यम से इसका पूजन अर्चन बंधन होता है। आप इस पूजन को भी वीडियो कॉलिंग देख सकते हैं। आप कोई भी अगर संस्था में हमारे पूजन पाठ कराते हैं तो आप उसको भी अब वीडियो कॉलिंग से देख सकते हैं कि हमारा पूजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये सब आप जानकारी ले सकते हैं वीडियो कॉलिंग के माध्यम से। अगर आप अपने घर पे भी पूजन, कोई भी अनुष्ठान हुआ, यज्ञ, भागवत, पूजन पाठ, ग्रह शांति, कोई चीज़ आप अगर अपने घर पे कराना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमारे नंबरों पे कॉल कर सकते हैं। और आप मिलने आना चाहते हैं तो आप हमारे संस्था में आइए, अपॉइंटमेंट लेकर के आप अयोध्या में आइए, अयोध्या आपकी स्वागत करेगी। जो कुछ हमारे संस्था के माध्यम से आपकी सेवा किया जाएगा वो आप स्वीकार करेंगे। माता रानी के दरबार में कोई चीज़ की कमी नहीं होती है, बस भवानी शंकरो वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणो। अगर आप हमसे जुड़िए तो श्रद्धा और विश्वास के साथ में जुड़ें। अगर श्रद्धा भक्ति विश्वास नहीं है तो मत जुड़िए। अगर आप हमारे पास में श्रद्धा भक्ति से आते हैं तो हम अवश्य आपका काम माता रानी कृपा करेंगे, अवश्य आपका काम पूर्ण होगा। जय माता दी।
बिल्कुल दर्शकों, श्रद्धा और भाव से हम पत्थर को भी भगवान बना देते हैं। तो अगर श्रद्धा और भाव के साथ आप संस्थान में आते हैं और आप अगर इन भोजपत्रों पर अंकित जो ये यंत्र बनाए गए हैं, लिपिबद्ध किए गए हैं, जिनको वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा अभिमंत्रित किया जाता है, हवन और यज्ञ करने के बाद आपको दिया जाता है, अगर आप उनको प्राप्त करते हैं तो निसंदेह आपको लाभ मिलता है। नंबर टीवी स्क्रीन पर लगातार आपके फ्लैश हो रहे हैं, आप बात कर सकते हैं, सलाह ले सकते हैं। फिर भी कोई संशय अगर मन में रह जाता है कि भाई संस्थान किस तरह से पूजा करता है, किस तरह से हमारे यंत्रों को अभिमंत्रित किया जा रहा है, कैसे वैदिक ब्राह्मण जो है वो हमारे यंत्र को अभिमंत्रित कर रहे हैं, तो उसके लिए आप संस्थान में वीडियो कॉल भी कर सकते हैं, उन्हें देख भी सकते हैं। और अगर, अगर आप जाना चाहते हैं श्री राम जन्मभूमि अयोध्या, तो आप वहां पर भी जा सकते हैं। पूरी सुविधाएं संस्थान की तरफ से आपको दी जा रही हैं, अब जो आप चाहें आप उसे अपना सकते हैं और अपने जीवन में खुशियों को ला सकते हैं। फिलहाल आचार्य श्री अगले कॉलर जो हैं वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनकी समस्या जान लेते हैं।
जी
जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हेलो।
जी, आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है, बताएं।
जय सिया राम।
जय सिया राम, बताएं अपने जन्म की डिटेल्स।
हाँ, गुरुजी से मुझे बात करनी है।
जय सिया राम, बताएं।
अरविंद पटेल बोल रहा हूँ, सूरत गुजरात से।
जी
जी अरविंद जी, जय सिया राम, बताएं क्या जानकारी चाहिए?
जय सिया राम गुरुजी। जी गुरुजी, मेरा जन्म सूरत में पंद्रह सात अट्ठासी मॉर्निंग में हुआ है, चार बजकर पच्चीस मिनट पे।
जी जी
जी।
संतान के बारे में कुछ जानना चाहते हैं गुरुजी। शादी हुए मुझे आठ, आठ से नौ वर्ष हो गए हैं, लेकिन संतान की प्राप्ति नहीं हुई है और बहुत दवा कराए, बहुत कुछ कराए, लेकिन कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है गुरुजी।
जी जी, आपका दिन सोमवार है, राशि मकर है, कुंभ लगन की आपकी कुंडली है, आपके पत्रिका में बृहस्पति अस्त हैं। अगर बृहस्पति अस्त हो जाते हैं तो संतान उत्पन्न नहीं हो पाता है। आपके साथ में कुछ ऐसी घटना भी घटी होंगी जिससे आप परेशान हुए होंगे। और यहाँ तक अगर आपके कुंडली में देखा जाए तो एक बार आपका संतान का योग बना था, लेकिन उसका पूर्ण लाभ आप नहीं प्राप्त कर पाए। कुछ ऐसी दिक्कतें आ गई हैं बीच में, वो भी बृहस्पति के कारण से। बृहस्पति अगर कुंडली में अस्त हो जाता है तो समस्या का समाधान आपको मिल नहीं पाता। लोगों के पास जाते हैं लेकिन परेशान रहते हैं। बृहस्पति अगर कुंडली में अस्त है तो आपके करियर संबंधित दिक्कत भी आएगा, आपके परिवार में भी दिक्कत आएंगे, आपके पास में अनेक परेशानियां उत्पन्न होंगी। तो सर्वप्रथम आप बृहस्पति का उपाय करें। कच्ची हल्दी लेकर के कहीं मंदिर में दान कर दें और हो सके तो सवा किलो कच्ची हल्दी का हवन कराएं बृहस्पतिवार के दिन सुबह दस बजे तक। ये आप उपाय करें। और साथ में अगर पुत्र नहीं उत्पन्न हो रहा है, दिक्कत हो रही है, तो एक उपाय हम आपको बताते हैं कि अपने पत्नी के बराबर एक धागा नाप लीजिए। धागा नापने के बाद में उसमें सात गांठ लगा दीजिए। सात गांठ लगाने के बाद में कहीं पीपल वृक्ष हो, उस पीपल वृक्ष के नीचे जाएं, स्तुति करें, नमो ब्रह्मण देवाय गोब्रह्मणाहिताय च जगद्दिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। अपना पुत्र मानकर उस प-, पीपल के वृक्ष को उसमें उस धागा को बांध दीजिए। आप ग्यारह दिन वहाँ पर दीपक जला देंगे। उसके बाद में आपको हमारे संस्था से एक संतान गोपाल यंत्र मंगा करके अपने घर पे रख करके पूजन करें और बृहस्पतिवार के दिन मिश्री और मक्खन का भोग लगाइए। भगवान बाल कृष्ण का ध्यान करके उनका भोग लगाएं। भोग में तुलसी का पत्र अवश्य डालेंगे और उस भोग प्रसाद को अपने पत्नी को खिला देना और स्वयं खा लेना। दो व्यक्ति के अलावा और कोई उस भोग को ना खाए, आप दो लोग खाइए।
कुछ ही दिनों के बाद में आपके घर में शुभ समाचार मिलेगा मांगलिक कार्य का, और माता रानी आपके ऊपर कृपा करेंगे। हम भी यहाँ से प्रार्थना करेंगे आपका जो मनोकामना है माता रानी पूर्ण करें। सर्वमंगल मंगले शिवे सर्वार्थ साधके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्ते। जय माता दी।
जी अरविंद जी, हम उम्मीद करते हैं कि आपको आपकी समस्या का समाधान मिल गया होगा। जल्द ही आपके जीवन में, आपके परिवार में खुशियां आए, यही कामना हम इस कार्यक्रम के माध्यम से करते हैं। अगर फिर भी कोई संशय मन में रह जाता है तो संस्थान में आप फ़ोन कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। आचार्य श्री, हम बात कर रहे थे संतान को लेकर, वैवाहिक जीवन को लेकर।
जी।
कई बार विवाह ही इतनी देर से होता है कि संतान उत्पन्न होने में बहुत देर हो जाती है, तो क्या कारण होता है कि विवाह होने में इतना विलंब हो जाता है?
जी। जी। कभी-कभी कुंडली में मांगलिक दोष है, किसी की कुंडली में मांगलिक दोष लगा हुआ है सप्तम घर में, तो उसका विवाह लेट हो जाता है। अगर मौका हो तो उसी में उसका मंगल दोष का शांति, मंगल मंत्र का जाप करा दें। ओम अंग अंगारकाय नमः, इस मंत्र का जाप करा दें तो विवाह थोड़ा जल्दी हो जाता है। और जो मांगलिक दोष लगा होता है उसका शादी जल्दी मिलती नहीं है, दिक्कतें होती हैं, परेशान होता है। कई कई बार शादी देखने के बाद में कैंसिल हो जाती है। अगर शादी किसी की कैंसिल हो जाती तो उसके मन में और थोड़ी दिक्कतें हो जाती हैं कि कोई देखने के बाद में कैंसिल कर दें तो परेशानियां मन में भी अशांतियां हो जाती हैं, आदमी परेशान हो जाता है। तो कहीं ना कहीं कुंडली का परामर्श लेना हमारे जीवन में ज़रूरी हो जाता है। बहुत लोग कहते हैं महाराज जी हमारे कुंडली नहीं है, हमारे यहाँ कुंडली बनती नहीं है, तो उनके लिए भी प्रश्न कुंडली के माध्यम से हमारे संस्था के माध्यम से बताया जाता है। क्या है कि हम ज़्यादातर जो लाइव कार्यक्रम देते हैं उसमें बता नहीं सकते हैं, बहुत चीज़ ऐसे छूट जाती हैं, समय का अभाव रहता है यहाँ पे। तो आप हमारे नंबरों पे भी कॉल करके ढेर सारी जानकारी ले सकते हैं, देर तक बात कर सकते हैं। तो आप हमारे नंबर पे कॉल करके ये सब चीज़ की जानकारी ले सकते हैं। और कोई भी यंत्र आपको मंगाना है उसकी भी जानकारी कि महाराज जी को कैसे कैसे आप करते हैं, क्या पूजन पाठ है, इसका क्या विधान है, फुल जानकारी आप हमारे नंबर पे कभी भी कॉल करके ले सकते हैं। और अगर आप आना भी चाहते हैं हमारे संस्था में तो आप आकर के मिल भी सकते हैं या आप अपने घर पे भी बुला सकते हैं। और माता रानी आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करेंगे। और कभी-कभी होता है कि मंगल भी हमारा सही है, शनि भी सही है, शादी विलंब होती है। कभी-कभी होता है कुंडली में कुल देवी का दोष लग जाता है, जिससे हम भी लोग परेशान हो जाते हैं, कुंडली ठीक है फिर भी शादी क्यों नहीं हो रही है। तो माँ भगवती की जब कृपा होती है तब जब उनका ध्यान लगाएंगे आप तो हर चीज़ आपका दिखाई देगा। ये सब भक्ति के माध्यम से प्राप्त हो सकता है।
माँ भगवती के सामने ज्योतिषे बाधते तमः, ज्योतिष भी माँ भगवती के सामने फेल हो जाता है। जहाँ ज्योतिष बंद हो जाता है काम करना, वहाँ माँ भगवती की कृपा शुरू हो जाती है और कृपा अनंत होती है। कृपा अगर उनकी हो जाए, कृपा की ना हो दी तो आदत तुम्हारी, सोनी रहती है अदालत तुम्हारी। क्या सभी के पास कुंडली ही है? बहुत लोग ऐसे हैं जिसके पास कुंडली नहीं है, ना कोई उनके पास डेट ऑफ बर्थ है, ना कोई उनके पास में ऐसी है कि जो ब्राह्मण से या पंडित से दिखवा करके उसका जानकारी ले सकें। लेकिन नहीं, भक्त बन करके माता जी से हर चीज़ की प्राप्त कर सकते हैं, कोई चीज़ हो या ना हो। माँ भगवती कहती हैं यंत्रोस्तन देवाता यंत्रस्थ या पूजिते। माँ भगवती को यंत्र के स्वरूप में अगर पूजा जाए तो हर चीज़ आपको प्राप्त हो सकता है। इसीलिए हमारा संस्था आपको यंत्र की प्राप्ति की अवश्य कराता है कि यंत्र की पूजन करें। यंत्र और मंत्र ये दोनों उसमें समाहित होता है। तो यंत्र की पूजन करें, अपने कहीं भी रख करके, जैसे पूजन का स्थान हो या जहाँ व्यापार आप करते हैं वहाँ रख लीजिए, या कभी-कभी गले में लोग धारण करते हैं तो गले में धारण करने का एक विधान गलत हो जाता है। कभी-कभी हम बाहर निकलते हैं, लोग से मिलते हैं तो वो आदमी कैसा हो, नहाया हो कि नहीं नहाया हो, स्नान बनाया हो कि नहीं बनाया हो, इसमें थोड़ा दिक्कतें हो तो अशुद्धता हो जाती है, जो यंत्र होता है उसका प्रभाव डाउन हो जाता है। और प्रभाव बढ़ाने के लिए रोज़ धूप दीप अगरबत्ती भोग नैवेद्य उनको भोग लगाते रहेंगे तो उस यंत्र की शक्ति एक साल तक बरकरार बनी रहेगी। आप सन्मुख हो ही जीव मोहि जबहि, जन्म कोट अगनासे तबहि।
जी।
यंत्र के सामने आप सन्मुख हो जाएंगे तो आपके जन्म जन्मांतर के पाप नष्ट हो जाते हैं। यंत्र हर देवी देवता का है, राम जी का है, शंकर जी का है, ब्रह्मा जी का है, माँ भगवती का, सभी का यंत्र है।
जी। जी।
लेकिन यंत्र का विधान क्या है, किस पे अंकित करना चाहिए, ये भोजपत्र ही बताता है कि भोजपत्र पे ही अंकित करना चाहिए, और वो भी शुभ मुहूर्त में।
जी बिल्कुल दर्शकों, शुभ मुहूर्त के अंदर भोजपत्रों पर अंकित जो यंत्र होते हैं, साथ ही साथ उसके बाद जो आपको मंत्र दिए जाते हैं, उनको अगर आप अपने जीवन में शामिल कर लेते हैं तो निसंदेह लाभ आपको मिलता है, आपके जीवन में खुशियां आना शुरू हो जाती हैं। और संस्थान की तरफ से हर वो संभव प्रयास किया जा रहा है जिससे कि आपको खुशियां दी जा सके, आपके जीवन में खुशियां लाई जा सके, फिर चाहे वो संतान को लेकर हो, व्यापार को लेकर हो, वैवाहिक जीवन को लेकर हो, या फिर वैवाहिक जीवन में आने वाले कष्टों को लेकर हो। कोशिश संस्थान यही करता है कि आपके जीवन में खुशियां लाई जा सके, आपके जीवन में बाहर लाई जा सके। सर, अगर आप भी संस्थान से जुड़ना चाहते हैं तो नंबर टीवी स्क्रीन पर लगातार आपके फ्लैश हो रहे हैं, आप बात कर सकते हैं, सलाह ले सकते हैं, क्योंकि संस्थान के द्वारा दिए गए जो यंत्र होते हैं वो भोजपत्रों पर अंकित होते हैं, हस्तलिखित होते हैं, साथ ही साथ उन्हें जाप से अभिमंत्रित किया जाता है, हवन किया जाता है और उसके बाद आपको दिया जाता है। नंबर टीवी स्क्रीन पर है, अधिक जानकारी आप संस्थान से प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल वक्त हो गया है आप सभी से विदा लेने का, लेकिन जाने से पहले धन्यवाद देना चाहेंगे हम आचार्य श्री का। आचार्य श्री, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
जय माता दी।
जय माता दी।
Santvani दुखदाहिनी सुखदायिनी।